जिस प्रकार अश्विनी कुमार देवताओं के वईट्य हैं देवों की भी चिकित्सा करने में परम अरह हैं योग के हैं कुशल हैं उसी प्रकार से भगवांशी रामजी के दिवेचरिट उनके दिवेगुण इस संसार रूपी रोग का निवारन करने के लिए परम बैत की समान हैं जननी जनक्सी राम प्रेम के बीज सकल ब्रत धरम नेम के और भक्त जनों के खिदया में भगवत प्रेम उत्पन करने के लिए श्री रामजी का प्रेम प्रकट करने के लिए ये दिवेगुण गंवानों जननी और जनक्सी के समान हैं जिस प्रकार माता पिटा से संत्ति उत्पन होती हैं उसी प्रकार भगवांशी राम जी के दिव्विगुणों के स्म्रण से अभी ध्यान से उनकी प्रियता से भगवत प्रीम का प्रागट्य भक्त जनों के इखते में निश्चय से हो जाता है बीज सकल ब्रत धर्म नेम के और साधक जनों के जीवन में जो भी सुन्दर ब्रत श्रेष्ठ ब्रत धर्म नियमों आदी का आच्रण देखने को प्राप्त होता है उसका मूल भी उसका मूल कारण मूल निमित भी भगवांशी रामजी के दिव्य गुन गन ही है भगवांशी रामजी के दिव्य गुनों का अनुशीलन करके अवगाहन करके भक्त खृदयों को मानों बल टापत होता है कि हम भी पुन्य का हम भी धर्म का आच्रण हम भी श्रेष्ठ ब्रत का आच्रण नित्तिता पूर्वक कर सकें समन पाप संताप सुख के समन पाप संताप सुख के और ये भगवान श्री राम जी के दिव्विगुन सब हुँ कैसे हैं तो कहा कि संसार के समस्त पापों का संतापों का और शुख का ये शमन करने वाले हैं नाश करने वाले हैं प्रिय पालक पर लोक लोक के और इस लोक में भी इह लोक में भी और पर लोक में भी पालन करने वाले ही हैं रक्षन करने वाले हैं सचिव सुभट भूपति विचार के विचार रूपी जियान रूपी जो राजा है उसके ये सचिव सुभट शूरवीर मंत्री है अर्थाज जियान को बढ़ाने के लिए जियान का अभिवर्थन करने के लिए सत्य जियान को प्रकाशित करने के लिए मानो ये जिस प्रकार से मंत्री गण बुद्धिमान प्राज्जी मंत्री गण राजा का सहाय करते हैं राजा के सहयोगी होते हैं उसी प्रकार से सत्य जियान को प्राप्त कराने के लिए सत्य जियान का अभिवर्भाव करने के लिए भगबाण्षी रामजी के दिव्वगुनों का स्मरंचिंतन मंत्रीवत कारि करता है मंत्री के समान जियान के प्रकाश में सहयोगी होता है कुम्भज लोभ उदधी अपार के और सांसारिक जीवों के, सांसारिक प्रानियों के चित्त में जो लोभ की वासना है लोब रूपी जो अपार समुद्र है उसको शोश करने के लिए उसको सुखा डालने के लिए भगबानशी रामजी के दिव विचरित भगबानशी रामजी के दिव विगुनगन मानुकुम्भज रिशी के तुल्ले हैं अगस्त मुनी जी ने अपने महान सामठ्य से संपूर्ण समुद्र का भी पान कर लिया था संपूर्ण समुद्र को भी शोश कता को प्राप्त करा दिया था उसी प्रकार से भगबानशी रामजी के दिव विगुनगन समस्त लोब रूपी अपार सागर को भी पूर्ण तह सु हादेने में अतिसमर्थ हैं काम कोह कली मल करीगन के और इस कली युग के जो मल हैं जो सारे पाप हैं काम क्रोध आदी हैं ये मानों हाथियों का समूह है काम कोह कली मल करीगन के भक्तों के मन रूपी वन में बसने वाले जो काम क्रोध और कली युग के पाप रूपी हाथी हैं उनको मारने के लिए उनका वद करने के लिए उनके साथ युद्ध करके उनहीं पराजित करने के लिए कि हर सावक जन मन बन के ये जो भगवान शी राम जी के दिव्य गुन है भक्तों के चित्त में जो निरंदर पुनह पुनह आवृत होते रहते हैं ऐसे भगवान जी के दिव्य गुन गण ये पाप रूपी हाथियों को मालने के लिए के हरी सावक की समान है सिंग के शावक के समान है निर्भेटा से इन बाप रूपी हाथियों के साथ युद्ध करके इनका वध करने वाले हैं अतिथी पुझ्य प्रियतम पुरार के कामद घनदारित दवार के और ये जो भगवांशी राम जी के दिव गुन है ये दिव गुन ग्राम है दिव गुन समुह हूँ है ये श्रीशंकर जी के अत्यंत पुझ्य और प्रियतम अथिती हैं जैसे प्रियतम अथिती का हम सतकार करते हैं पुझ्य अतितियों का हम सरवथा सरवदा सतकार करते हैं इसी प्रकार से भगवांशी राम जी के परमोदार जी आदि दिव गुन श्रीशंकर जी के अत्यंत पुझ्य हैं और प्रियतम हैं कामध घन दारित दवारी के और दरित्रता रूपी दावानल को बुझ्याने के लिए तो ये मानों कामध घन ही हैं कामनाओं को पूर्ण कर्ने वाले मेख ही हैं जैसे मेखों का वर्षण जंगल की आग को शान्त करने में समर्ठ होता है उसे प्रकार से दरित्रता रूपी दावानल को बुझाने के लिए और सभी कामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान श्री राम जी के दिव्य गुण कामद घन के समान हैं कामनाओं को पूर्ण करने वाले मेख हैं मंत्र महा मनि विशय व्याल के विशय रूपी सांसारिक शब्द स्पर्श रूप रस गंध आदी विशय रूपी जो यह व्याल है महा भयंकर सर्प है इस सर्प का जहर उतारने के लिए और इस सर्प ने हम सभी सांसारिक जीवों को इसका विश हमारे शरीर में व्यापत है विशय वासनाओं से हम निरंतर ग्रस्त हैं इस विशय रूपी महासर्प का जहर उतारने के लिए भगवान शी राम जी के दिव्विगुन मंत्र और महामनी हैं जिस प्रकार मंत्र से, महामनी से, सर्पका विश्य तर जाता है. उसी प्रकार भग्वानशी राम जी के दिव्विगुनों का निरनतर ध्यान करने से, बारमबार अनुस्मरन करने से, निरनतर गान करने से, विशय रूपी ब्याल का जहर भक्त जनों के चित से उतर जाता है भक्त जनों का चित सस्थता को निरलोभता को निश्कामता को सतत प्रसन्यता को प्राप्त हो जाता है मंत्र महामनी विशय ब्याल के ये भगवान शीराम जी के दिव्वेगुन मंत्र है महामनी है विशय व्याल के विश को उतारने है तू मेटत कठिन कुँ अंक भा लगे और हमारे प्रारब्ध में हमारे मस्तक पर कितने ही कुँ अंक क्यों न लिखे हो कैसा ही बुरा प्रारब्ध कैसा ही अभाग्य दुर्भाग्य क्यों न हो भगवान शीराम जी के दिव्वेगुन गन ललाट पर लिखे हुए कठिन्ता से मिटने वाले बुरे लेखों को भी मंद प्रारब्धों को भी मिटा देने वाले हैं अर्था भाग्य को बदल देने वाले हैं भगवान शीराम जी के दिव्वेगुनों का अनुचिंतन दिव्वेगुनों का स्मरण दिव्वेगुनों की उपासना आराधन किनी भी भग्त जनों के ललाट पर लिखे हुए कठिन्ता से अतिकठिन्ता से मिटने वाले बुरे प्रारब्ध को भी बुरे लेखों को भी मिटा देने वाले हैं हरन मोह तम दिन करकर से और जैसे प्रतिदिन उदियमान सूर्ज संसार के समस्त अंधकार को अपनीत करके दूर करके समस्त संसार को अपने प्रकाश से प्रकाशित करता है उसी प्रकार से साधकों के खिदे में जो मोह रूपी अज्यान रूपी अविद्या रूपी अंधकार है उसको दूर करने के लिए भगबान्शी रामजी के पावन गुन गण मानो सूर्य के समान है अज्यान रूपी अंधकार के हरन करने के लिए ये पावन गुन गण सूर्य के लिए के समान है सेवक साली पाल जलधर से और सेवकों रूपी धान के पालन के लिए ये मेघ के समान है जैसे मेघ धान सस्य का पालन करते हैं वैसे ही सेवक रूपी अपने सेवक जनों को सदैव ये पावन गुन गण पालन करते हैं उनका पालन पूर्ण तह करते हैं सेवक रूपी धान के पालन करने में ये दिवगुन गण मेघ के समान है अभिमत दानी देव तरुबर से जैसे कल्प तरु सभी अभिमत का दानी होता है सभी अभिष्टों को पूर्ण करने वाला होता है वैसे ही भगवान्शी राम जी के दिवे गुणों की उपासना साधकों की भकत जनों की प्रिय जनों की भगवत प्रेमी जनों की सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाली है सेवत सुलभ सुखद हरी हर से और जिस प्रकार से सयं हरी और हर भगवान श्री हरी भगवान श्री शंकरजी इस सर्व लोग के सुख प्रदाटा हैं इस सर्व लोग के आनंद विस्तारक हैं उसी प्रकार से सेवन किये गए हुए ये गुण गण सुलभ भी हैं और सुखद भी हैं सबको सुख प्रदान करने आले हैं सुकवी सरद नभ मन उडगन से, राम भगत जग, राम भगत जन जीवन धन से, सुकवी रूपी शरद रितु के, मन रूपी आकाश को शुषो भित करने के लिए ये तारा गण के समान है शरद रितु में जैसे बादल छट जाते हैं, वर्षा रितु समान हो जाते हैं, पश्चाद शरद रितु का आगमन होता है, तो बादल में छट जाते हैं, आकाश शुषो भित हो जाता है, और तारा गण प्रकट हो जाते हैं उसी प्रकार से सुकवी रूप जो शरद्रितु है उनका उन सुकवियों का जो मन रूपी आकाश है उसको शुशोभित करने वाले तारागन ये भगवांशी राम जी के दिव्विगुण ही है राम भगत जन जीवन धन से और भगवांशी राम जी के प्रिय भगतों के तो ये भगवांशी राम जी के सुंदर शील आदिस सभाव उदार सभाव किपाल सभाव ये मानों उनके जीवन धन ही है सकल सुकृत फल भूरी भोग से जग हित निरुपधी साधु लोग से और भगवाशी रामजी के ये पावन गुण गण संपूर पुन्यों के फल हैं महान भोगों के समान है जग हित निरुपधी साधु लोग से और जिस प्रकार से साधु जन संसार का निश्छल हित करने में सदय वप्रवृत रहते हैं उसे प्रकार से ये दिब गुण गन सदय वसंपूर जगत के ही हित साथक हैं जगत का छल रहित यथार्थ हित करने में साधु संतों के समान है सेवक मन मानस मराल से सेवकों के मन रूप मान सरोवर के लिए तो ये हंस के समान है जिस प्रकार से मान सरोवर में सदैव राज हंस प्रेम पूरवक विच्छन किया करते हैं उसी प्रकार से सेवकों के मन रूपी मानसरोवर में सदैव भगवान श्री रामजी के दिव्वे गुन गणु का ही निवास रहता है उनी का विहरन सदैव निरंतर्टा से प्रवृत होता रहता है पावन गंग तरंग माल से और पवित्रता करने में इनका सामर्थ्य कैसा है तो जैसे श्री भगवती त्रिभुवन पावनी जगत पावनी श्री गंगाजी की तरंगे उनका सेवन करने वालों को सदैव पवित्र करती रहती है उसी प्रकार से पवित्र करने में तो ये दिव्वे गुण गंगाजी की तरंग मालाओं की समान है पावन गंग तरंग माल से कुपथ कुतरक कुचालिकली कपट दंभ पाशंड दहन राम गुन ग्राम जिमे इंधन अनल प्रचंड जैसे इंधन को दहन करने के लिए प्रचंड अगनी पर्याप्त होती है प्रचंड अगनी संपूर्ण इंधन को जला डालती है वैसे ही भगवान शीराम जी के गुन समुहूं प्रचंड अगनी के समान इसकली युख के जो भी कपट दंभ और पाखंड हैं कुमार्ग कुतरक और कुचाल हैं उन सब को यह शीराम जी के गुन समुहूरूप अगनी जला डालती है राम चरित्रा के सकर सरिस सुखत सब का हूँ भगवान शीराम जी के चरित्रा उनके दिव्वे गुन गन पूर्णि मा की चंड्रमा की किर्णों के समान सभी को सुख देने वाले ही हैं सभी को सुख प्रदान करने वाले हैं चंड्रमा जैसे सब को आलादित करता है सब के मन को प्रसनता प्रदान करता है उसी प्रकार से भगवान शीराम जी के पावन चरित्र पावन दिव्वे गुन गन पावन दिव्वे गुन समुहूप सभी के ही हृदयों को पवित्र करन वाला है सभी के लिए सुखद है किंटु सज्जन कुमद चकोर चित हित विशेशी बढ़ला हूँ लेकिन सज्जन रुपी जो कुमदिनी है और साधु जनो रूपी जो चकोर है उनके चित के लिए तो मानो ये श्टीराम चरित विशेश रूप से हितकारी है हितसाधनी वाला है और अतिलाभ दायक है महान लाभ को भगवत प्रेम को प्राप्त कराने वाला है ऐसे परंपवित्र परंपावन दिव्य भगवाशी रामजी के गुण गण सदैव हमें पवित्रताप्रदान तरें इसी भाव के साथ रखुनन्दिन प्रभुशी रामजी कीजय गोसामितों सीधास महाराजी कीजय सद्कुरुदेव भगवान कीजय समस्त भक्त व्रिंद कीजय ओम शान्ति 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 है ओम श्री परमात्मनी नमहां ओम श्री गुरुब्भ्यो नमहां ओम से वेभ्यो नमहां झाल